नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी क्या ISL 2021 से जुरी एक और नए वीडियो में तो गाइस इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ISL सीजन 7 के अंदर सारे टीमों का कॉनफॉर्म हेड कोचिस के बारे में तो देखते रही है वीडियो को एंड तक लेकिन उसे पहले एक और इंपोर्टेंट बात कि अगर आपने आभी तक हमारे चैनले को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गया है सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके साथ में जूरी नॉटिफिक्रिक्रिशन बिल को भी पर सेट कर देना ताकि इंडियन फूटबल से रिलेटेट कोई भी जान करी आप मिस ना करी तो चलिए बिना किसी देरी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं एटी के मोहनबगन फूटबल क्लाप के बारे में तो गईस एटी के इंडियन सुपर लिग का शुडबात किया गया था तब इन्होंने एटी के का टीम में आया था और पहला ही सीजन में इन्होंने एटी के को ISL ट्रोफी दिलाया था उसके बाद 2015 में इन्होंने एटलेटीगोडी कोलकाता को सेमी फाइनल तक पहुँच आया था लेकिन 2016 में इनको एप्रोच कर लिया था FC पूने सिटी लेकिन एफसी पूने सिटी के साथ उनका परफॉर्मेंस उतना खास नहीं रहा फिर उसके बाद 2019 में एटीके ने इनको एक बार फिर सी एपोइंट कर लिया था एज निव हेड कोच के दौर पर और जैसे ही एटीके में उनका हुआ तो उन्होंने एक बार फिर से आएसल ट्रोफी अपने नाम कर लिया और थार्ट टाइम एफ़र एटीके को आएसल चांपियन बनाया और उसी बज़े से एटीके मोहनबागन फूटबल क्लप ने एक बार फिर से एंटेनियो लोपेज हभास को रिटेन कर लिया है प्रिफर्ड फॉर्मेशन है 4-2-3-1 2017-18 सीजन में इन्होंने इंडिया में आया था और पहले ही सीजन के अंदर इन्होंने एपसी गॉआ को सेमी फाइनल तक पहुचाया उसके बाद 19 सीजन में लोबेडा के अंदर में एपसी गॉआ आएसल का राना रव हुआ उसके से पहले ही एपसी गूआ ने सर्जियो लोबेडा को स्थॉआ कर जिया था और अब इनको एप्पाइंट कर लिया है मुंबई सीटि एपसी उनका निड्म हेटेट कोच के दौर पर तो सीजन 7 के लिए मुंबई सीचे के कान्फॉर्म हेट कोच सार्जियो लोबेडा उसके तो लास्ट वीडियो के अंदर ही मैंने आप लोगों को बता दिया था हाद्रवादेपसी का निव हेटकोच के बारे में तो हाद्रवादेपसी ने यहाँ पर एप पॉइंट कर लिया है श्पैनिश फूटबोल कोच मानोलो मार्कुएच रोका को तो गईस मानोलो मार्कुएच रोका एक 51 वर्षिय श्पैनिश फूटबोल मेनेजर है और इनका प्रिफर्ड फॉर्मेशन है 3-4-2-1 इन्होंने अपना कोचिंग केरियन में श्पैनिश स्थाटर लिक के अंदर बहुत सारा क्लाबों के तरफ से हेट कोचिंग किया है ला लिगे 2 के अंदर भी इन्होंने पालमास एटलेटिकों का हेट कोच रहा चुगा है इसके लावा थाइवान लिक और क्रुएशियन फास्टर लिक के अंदर भी कई सारा बड़े-बड़े क्लाबों के तरफ से इन्होंने हेट कोचिंग किया है तो last year मोहनबगन का आयलिक winning head coach है और last year इनके अंदर में मोहनबगन ने आयलिक में total 21 matches खेला था जहाँ पार उन्होंने 16 matchों में जीत हसिल किया और 3 match draw में समप्थ किया जहाँ सिर्फ 2 matchों में इन्होंने हार का सामना किया था तो बहुत ही जबरदेस तेक head coach है किबू भिकूना, इंडिया के अंदर इनका ट्राक रेकॉर्ड भी बहुती सांदर है और इसके लवा पोलन्ट और लिथियोलियन फास्टर रिक के अंदर भी इनोंने बहुत सारा क्लाबों के तरब से हेटकोचिंग किया है तो किभू विकूणा होने वाले है आगले सिजन में केलो व्लास्टरस हैजिका कॉंफरम हेट कोच उसके बार नमबर पाच पे ओरिशी अपसी तो गैस ओरिशी अपसी का निव हेट कोच होने वाले है फॉर्मर साउध अफ्रीकान इंटरनाशनल टीम का हेड कोच स्टुवर्ट बैक्स्टर एज है 67 स्कॉटलेंड से बिलों करते हैं और इनका प्रिफर्ड फोर्शन है 4231 इन्होंने अपना कोचिंग केरियर के अंदर फिनलैंड, साउध अफ्रीका, स्वीडन और जापन का फस्टर लिक के अंदर बहुत सारा क्लाबों के तरफ से हेड कोचिंग किया है इसके लावा 2002 से लेकर 2004 तक England Under-19 टीम को भी इन्होंने head coaching करवाया है और इसके लावा South African National Team के सथ इंटरनेशनल केरियर में भी इनका head coaching experience है क्योंकि लगातार तीन साल South African National Team का भी ये head coach रहे चुगा है तो Stuart Baxter को appoint किया है OCFC और आप अगले सीजन में OCFC का निव head coach होने बाले है Stuart Baxter उसके बाद बात करते हैं Chennai NFC के बारे में तो गाईस थोरी दिन पहले ही यहाँ पर Chennai NFC ने उनका निव head coach confirm कर लिया है जिसका नाम है भाई Sissaba Last Glow तो Sissaba Last Glow हंगेरी से बिलों करते हैं AJ56 और इनका भी preferred formation है 4-2-3-1 इन्हों अपना coaching career में हंगेरी, जार्मानी और स्लोबाकियान फास्टर लिक के अंदर बहुत सारा club के तरफ से head coaching किया है स्लोबाकियन फास्टर लिक के अंदर दूनजास का football club के साथ इनका लगातर 16 मैचों में unbeaten records भी इनके नाम शामिल है और 2005 में फेरेंस वर्स football club के साथ Hungarian manager of the year और 2008 में Scottish manager of the year का award भी इन्होंने जीत चुगा है इसके लगा इंटरनेशनल केरियर में भी इन्होंने हांगेरी national team के assistance manager के दौर पर काम किया है लिथियोनियन international team का भी इन्होंने head coach रह चुगा है इसके लगा इनका ही head coaching अंदर में उगंडा national team भी FIFA world ranking में 167 से सीधा 97 तक आया था तो गाई स्कूल मिला कर बहुती शांदर एक choice में कहूंगा चेनाई NFC के लिए तो अगले season में यहाँ पर चेनाई NFC का निव head coach होने बाले है सीधा लास जलो नेक्स्ट अगर बात किया जाई बैंगलूर UFC के बारे में इन्होंने बैंगलूर UFC को अपना फर्स्ट ISL ट्रोफी दिलाया और लास्ट सीजन में इन्होंने बैंगलूर UFC को सेमी फाइनल तक कहुच आया है तो बैंगलूर UFC ने यहाँ पार उनका पुराना head coach Carlos Cuodra को ही retain कर लिया है अगले season के लिए तो season 7 के अंदर भी Carlos Cuodra थी बैंगलूर UFC का head coach रहने वाले है उसके बाद चलिए बात कर लेते हैं FC Goa के बारे में तो guys season 7 में FC Goa का new head coach होने वाले है Juwan Ferrando तो Juwan Ferrando भी एक Spanish coach है AJ39 और इनका भी preferred formation है 4-2-3-1 Spanish starter league के अंदर इन्होंने CYD Leonesa और Linares Deportivo को manage किया है उसके बाद माल लोबा faster league के एक club Sheriff Tiraspol के तरफ से इन्होंने assistant head coach के दोर पर काम किया है और इसके लोबा ग्रीश faster league के अंदर भी इन्होंने GS Ergotelis और Valos NPS के तरफ से head coaching किया है और आप जुवन फेरंदो नेक्स सीजन ISL के अंदर FC Goa का new head coach होने वाले है नेक्स अगर बात किया जाए North East United FC के बारे में तो इस अगले सीजन में North East United FC का new head coach होने वाले है Gerard Nats तो Gerard Nats एक Spanish coach है AJ35 और इन्होंने अपना coaching career का शुरूबात किया था Liverpool youth team का head coach के दोर पर इन्होंने academy head coach भी धाय चुगा है उसके बाद Spanish secondary club रायो भेले कानों का sporting director और ला लिगे के अंदर भी इन्होंने LKCF का managing director के दौर पर काम कर चुगा है इसके लवा ऑस्ट्रिया ने लिग में भी इन्होंने Melbourne City football club का assistance head coach था तो इनको आप एपोइंट कर लिया है North East United FC और season 7 के अंदर उनका new head coach होने वाले है गेराइट नास उसके बाद आखरी टीम है वाई जामशितपूर FC तो गाइस जामशितपूर FC ने पोइंट कर लिया है यहाँ पर आएसेल सीजन 6 का रानारा भेटकोच ओएन कोईल को तो ओएन कोईल स्कॉटलेंड से बिलों करते हैं 4-2-3-1 इनका प्रिफर्ट फोर्मेशन है और इनका एज है 54 तो सीजन 6 तो सीजन 6 में चेनाइन FC के सीजन जब बहुत ही खराब चल रहा तब इनके अंडर में चेनाइन FC में ज्टोटल 15 मैचेश खेला था यहाँ पर उन्होंने 8 मैचों में जीध हजिल किया और 3 मैच ड्रॉ में समप्त किया और एकदम बटन अपड़ टेबिल से इनकेनाइन FC को सीधा रानाराब तक पहुचाया इंडिया में आने से पहले इन् लिस्टन डायनमों का मैनेजर रहे चुगा है और आप आगले सीजन में जामशित्पुर FC के निव हेटकोच होने वाले है ओएन कोईल तो गाइस यही था अगले एक नए फूटबॉल एपिसोड के साथ और तब तक के लिए बाई बाई टेक क्यार और है वे गुड़ डेए